Ashram web series में bhopa Swami के किरदार से तारीफें बटोरने वाले Actor Chandan Roy Sanyal के पास आज भले ही अच्छा काम हो, लेकिन एक वक्त ऐसा था जब उन्हें काम के लिए काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ी थी। वह भी तब जब वह शाहिद कपूर स्टारर कमीने जैसी फिल्म कर चुके थे। स्ट्रगल के दिनों में अन्य कई कलाकारों की तरह चंदन ने भी काफ़ी परेशानियां झेली है। Chandan Roy Sanyal ने मीडिया को दिए एक इंटरव्यू में ये कहा है कि स्ट्रगल के दिन उनके लिए भी आसान नहीं रहे हैं। चंदन का कहना है कि विशाल भारद्वाज की फिल्म कमीने में मेरे काम को काफ़ी नोटिस किया गया था और क्रिटिक्स से भी खूब तारीफ़ें मिली थी। अब मुझे लगा था कि अब मुझे काम मिलना शुरू होगा, लेकिन इतनी तारीफ़ें पाने के बाद भी मुझे काम नहीं मिला था। छोटे छोटे किरदार मुझे ऑफ़र किए जा रहे थे, लेकिन मैंने भी हार नहीं मानी थी और अपनी पूरी कोशिश करने में लगा हुआ था कि अच्छा काम मिले। मैंने काम की तलाश में खूब ऑडिशन दिए और ऑडिशन भी बेहद अच्छे हो जाते थे, लेकिन उसके बाद भी मुझे रिजेक्ट कर दिया जाता था। चंदन का कहना है कि मुंबई में मेरा घर भी किराए का था और उसका समय पर किराया भरना बेहद ज़रूरी था। अगर समय पर किराया नहीं भरता तो मकान मालिक मुझे वहाँ से बाहर निकाल देता, इसलिए काम ना मिलने की वजह से ये चिंता भी मुझे खाए जाती थी। हालांकि धीरे धीरे समय बदला और ओटीटी का समय आया। ओटीटी पर मैंने कई Web Series की, लेकिन साल 2020 में जब Ashram web series आई तो मेरी किस्मत बदल गई। चंदन कहते हैं कि आश्रम में काम करने के बाद ना सिर्फ लोग मुझे पहचानने लगे, बल्कि अब मुझे ऑफ़र भी अच्छे मिलने लगे हैं। वैसे दोस्तों, bhopa Swami के इस बयान को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।